नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों UP NHM 17000 plus post result महत्वपूर्ण सूचना, विभाग की तरफ से सारी तैयारियां पूरी, फिर भी रिजल्ट में देरी। रिजल्ट के लिए आश्वासन पर आश्वासन, अब ज्ञापन की बारी। रिजल्ट ज्ञापन देने अभ्यर्थी पहुंचेंगे मुख्यमंत्री जनता दरबार गोरखपुर। गोरखपुर के आसपास के अभ्यर्थी ज्ञापन कार्य में सहयोग करें। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट आप लोग को मैं बता रहा हूं। मैंने आप लोग से बताया ही था कि आप लोगों का रिजल्ट सितंबर माह में जारी हो जाएगा और वो भी जहां तक कि यह जानकारी मिल रही है कि सितंबर माह के पहले सप्ताह में। लेकिन दोस्तों कुछ छुट्टियां होने के कारण जो है डिले हो रहा है, लेकिन रिजल्ट जो है, रिजल्ट का सभी काम पूरा हो गया है, बस केवल रिजल्ट को घोषित करना है। अब यह विभाग की तरफ से क्या दिक्कत, क्या परेशानियां हैं, लेकिन दोस्तों अगर रिजल्ट के लिए वहां पर अगर कोई बात की जाती है तो बस आश्वासन ही मिलता है, आश्वासन पर आश्वासन वहां से दिया जाता है कि आप लोग परेशान ना हो, आप ही के भर्ती पर काम चल रहा है, आपका काम अंडर प्रोसेस में है और रिजल्ट आप लोग का जल्द से जल्द घोषित किया जाएगा। उसके बाद अभ्यर्थी वहां से चले आते हैं। आप लोग देखे होंगे दोस्तों 28 अगस्त को काफ़ी अभ्यर्थी वहां पर पहुंचे हुए थे, लेकिन वहां से भी यही आश्वासन मिला था अभ्यर्थियों को। उसके बाद जो है वो लोग चुपचाप अपने अपने घर के लिए लौट आए। फिर फिर भी लेकिन अब देखिए दोस्तों, अभी भी अभ्यर्थी मन बनाकर रखे हुए हैं कि रिजल्ट अगर 20 सितंबर तक नहीं आया, अगर 20 सितंबर तक रिजल्ट नहीं आता है तो मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन अवश्य दिया जाएगा। वह भी जब जनता दरबार गोरखपुर में जनता दरबार लगेगा मुख्यमंत्री जी का, वहाँ पर कुछ अभ्यर्थी यूपी एनएचएम जो 17,000 प्लस पोस्ट है, इसके लिए जो है ज्ञापन देने के लिए वहाँ पर ज़रूर पहुँचेंगे। तो दोस्तों ये जो अपडेट रही बहुत बड़ी अपडेट है और अगर 20 सितंबर तक ये जो है परीक्षा का रिजल्ट नहीं आ जाता है तो आप लोग एकदम सक्रिय रहिए दोस्तों, क्योंकि लेट पे लेट होती है अगर भर्ती तो फिर भी उसमें फर्जीवाड़ा शुरू हो जाता है। कोई भी भर्ती आप उठा कर देखिए, अगर भर्ती लेट हो रही है तो उसमें भ्रष्टाचार, फर्जीवाड़ा यह सब होता है, घूस, यह सब तमाम चीज़ें उसमें चलती रहती हैं, लेकिन आपको पता नहीं चल पाता है। फिर भर्ती निकलती है, इसका रिजल्ट निकलता है परीक्षा भर्ती का, तो आप सोचे रहते हैं कि मेरिट तो बहुत कम जाने वाली थी, लेकिन मेरिट इतनी हाई कैसे चली गई। तो दोस्तों यह सब भ्रष्टाचार के भेंट जो है भर्तियां चढ़ जाती हैं। लेकिन जब और जब परीक्षा होना था दोस्तों तो आनन फानन कितनी जल्दी परीक्षा हुई, ऑनलाइन परीक्षा हुई, लेकिन जो है रिजल्ट में इतना देर क्यों किया जा रहा है। अब यह सब प्रश्न के लिए अभ्यर्थी मुख्यमंत्री जी के जनता दर्शन जनता दरबार गोरखपुर में पहुंचने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों जब मुख्यमंत्री जी से आप मिलेंगे, मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में यह सब जो है बात रखी जाएगी, तभी जाके जो है बात आगे बढ़ेगी। क्योंकि उप मुख्यमंत्री श्री ब्रजेश पाठक सर जी ने कई बार जो है आश्वासन दिया है कि आप लोगों का रिजल्ट जल्द ही आने वाला है। बहुत से अभ्यर्थी वहाँ पर जो है उप मुख्यमंत्री जी से मिले भी थे और उप मुख्यमंत्री जी के जो है बयान के माध्यम से अमर उजाला पेपर में आप लोगों ने देखा भी था कि सत्रह हज़ार जो है प्लस पोस्ट रिजल्ट जल्द जारी किया जाएगा और नियुक्ति जल्द से जल्द की जाएगी। लेकिन दोस्तों वह पेपर में जो आया था आज के लगभग दो महीने होने जा रहे हैं, लगभग दो महीने से ऊपर हो गए हैं। तो अब जो है आप लोगों का यही एक काम और रह गया दोस्तों, सभी अभ्यर्थी साथ दें जो गोरखपुर के आसपास के अभ्यर्थी हैं, जैसे बस्ती के हो गए, गोंडा के हो गए, महाराजगंज के हो गए, आपके देवरिया के हो गए, कुशीनगर के हो गए, आजमगढ़ के हो गए, अयोध्या के हो गए। दोस्तों यहाँ सबके जो अभ्यर्थी नज़दीकी हैं जनता दर्शन दरबार में पहुँचें और ज्ञापन जरूर दें। वहाँ पर पहुँचने के बाद ज्ञापन कार्य कब रहेगा दोस्तों, जब जनता दरबार लगेगा मैं आप लोग को अपने वीडियो के माध्यम से बताऊंगा और उसके बाद दो दिन पहले मैं आप लोग को अपने वीडियो के माध्यम से मैं बता दूंगा। और जनता दरबार में आप लोग को किस हिसाब से लेकर जाना है, क्या जो है बस वहाँ पर क्या आपका जो है मुद्दा रहेगा, उस हिसाब से आपको जो है वह सब पेपर में लिख कर लेकर जाना रहेगा। दोस्तों यह अपडेट मैं इसलिए बता रहा हूँ बीस सितंबर सितंबर तक अगर रिजल्ट नहीं आता है तब, क्योंकि सुनने में यही आ रहा है कि इधर कुछ छुट्टियां होने के कारण जो है रिजल्ट में थोड़ा देरी हो रही है। आप लोग का रिजल्ट हो सकता है बीस सितंबर के आसपास आ जाए। तो दोस्तों मैं आप लोग से बता रहा हूं कि जैसे इतना वेट किया गया वैसे बीस सितंबर और वेट कर लिया जाता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल पर नए दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मुख्य सेविका की क्लास जो है इसी चैनल पर शुरू हो गई है दोस्तों, आप लोग फटाफट चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।